तो चलिए फ्रेंड्स आज शुरू करते हैं कुछ अच्छे खाने से और सभी को ओनम की हार्त एक शुब कामना आए दिन की शुरुवात अगर अच्छे खाने से हो तो पूरा दिन अच्छा जाता है ऐसा ही कुछ हमें महसूस हुआ फ्रेसिडिन्ट होटेल में जहां हम ठैरे थे उसके ब्रेक्फस्ट की स्प्रेद से हर दिन कुछ अलग और अनुखा ही होता था यह सफर थोड़ा लंबा होने वाला था क्योंकि हम सब अबुद भी जा रहे थे और हाँ जैसे आपने अभी दुबई फीचर अफ दे मुजियम देखा वहां भी हम जाने वाले थे बट जाके पता चला वहां पे दो महने का वेट टाइम था और हमें टिकेट्स नहीं मिले उनफॉर्चनेटली दुबई के चौका देने वाले स्काइलाइन की कुछ दूर छोड़के हम जा रहे थे तोवर्च दे कैपिटल सिटी जो जाना जाता है अपने थीम पार्क्स के लिए फरारी वर्ल्ड, शेक जायद, ग्राइन मॉस्क और भी बहुत कुछ चीज़ों के लिए वैसे इस सेद दुबई इस देस्टिनेशन वेर इंपोसिबल बिकम्स पॉसिबल एंड अन अन इमाजिनेबल बिकम्स रियालिटी सही मैं, सोच कितना सही है वेल, इस ताइम वी थॉड़ अलिटल दिफरेंटली इंसेद अव गेटिंग अ प्राइवेट राइड, वी चोज तो टेक बस जो कुल्चरली बहुत डाइवर्सिफाइड था हमारे साथ कुछ पाकिस्तानी दोस्त, फिलिपीन से, आफ्रिका से, बांगलादेश से, सब एक साथ बात करते हुए ट्रावल कर रहे थे बस वस अलसो कॉइट कोजी, सिटिंग ट्रे, फोन चार्जर जरुरुत के हर सामान लखे वरते हैं ये है हमारे गाइड भाई, अली, व व व फ्रम पाकिस्तान श्मर है देयर भॉटीपि वपरायश तोर्स हुए तोर्स्या रहे एक से . my name is Ali, all your guides today and Mr. Saheer is our coach captain, all sent we are leaving the way this is the last skyline of the way, on your right hand side you can see the marina and JBR, Jumeirah Beach Residence and on your left hand side there is the JLT skyline, Jumeirah Lakes Tower marina and JLT this is the last skyline of the city, because once we cross marina and JLT so that we will not see any more tall buildings then there are electrical plants, the water plants and short industrial zone and then all the way to Abu Dhabi ladies and gentlemen we are on Sheikh Zayed Road which is the main highway in United November in terms of length, even itself the name of the road is on the father of the United November, 547 km is the total length of Sheikh Zayed Road and during your presence on Sheikh Zayed Road you can explore all the seven Emirates and even it's connected with the different highways which can take you in even different countries such as in Kingdom of Saudi Arabia or Sultanate of Omar so the way where we are going now so we are going to Abu Dhabi at least we are 145.6 km away from our first destination we will try our best to cover this one within next 80-90 minutes maximum and our entire journey will be on Sheikh Zayed Road, the same highway the first stop was Mirage, sadly photography allowed not the place in the place, there were many old and old and old and old things which were the most important things that were the Emirates culture which were the same as the Emirates culture many goals laden carpets were also the same as the sale पे थे अगला देस्टिनेशन जिसके लिए हम बहुत एक्साइट थे वो था Sheikh Zayed Grand Mosque. It is the largest mosque in the country which is a blend of Islamic, Moorish and Mughal architecture which was completed in 20th of December of 2007. कीवब कीवब झाल झाल द्रेस को रेंच चेकिंग इदर बहुत स्रिक्ट है फोर लेडीज दे अटार हस तो बी फुली कवर्ड और फोर मैं अनिफिंग अधर दन शॉर्ट्स दो और तीन लेविल्स के चेकिंग हुए तब जाके अभी को देंटर दे मेंन स्पेस एक मॉल के थ्रू से होते हुए जाना था मॉस के अंदर फोटोस लेने के लिए भी कुछ इंस्ट्रक्शन दिये गए थे जैसे कि आप क्लोज होके कपल पिक्चर्स नहीं ले सकते हैं और हैंड जेस्ट्रस नहीं कर सकते हैं वाइल टेकिंग अपिक्चर किनेक्टिविटी भी बहुत अच्छा था पूरे जगर कनेक्टेट था विद वोकिंग इसकलेटर तो जादा चलने में परशानी नहीं होगा जिनको अगर चलने में या घुटनों में तकलीफ है लेक आम ताकिंग अब अल्डली पीपल ऐसा लग रहा था कि किसी बहुत ब जोएल जोल्स ताट ओन थिंक ओफ दर शेंडेलियर्स अर मेड अफ प्योर सोरस की क्रिस्टल्स और ट्वेंटिफोर कारेट गैल्विनाइज गोल्ड जो सीलिंग पे लगाए हुए है जो में प्रेंग हॉल है वो सेवन ताउजन लोगों को एक साथ अकोमोडेट कर सकता है गोल्ड एमबेरेट कार्पेट्स भी बिचाए हुए थे हर जगह सिफ गोल्डी गोल्ड देख रहा था तो प्रेंगू होग थे गोल्ड बिचे झाल झाल कर दी अरिमेंट सबक्राश तो व कहाँ बती समपन लू ए भालमंग which comes from different states, 32 are gents members and 8 are female members in the parliament of UAE. Grand Maus से निकलने के बाद फिर हमें लेके आया गया ये एक date shop में, जहां पे बहुत सारे varieties of dates और chocolates available थे, और हम आये इस shop में बहुत कुछ पसंद भी आया और हमने उठा भी लिया. क्यों है अच्छार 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 अगला डेस्टिनेशन था वान अफ माई फेवरेट्स अब अबुदावी दे फरारी वर्ल्ड फरारी वर्ल्ड आके थोड़ा फोटोज खेचा के एफवन रेसिंग कार के साथ और कुछ सॉविनियर्स लेके फिर हमें जल्दी वहां से निकलना भी था क्योंकि टाइम कहा था पर अबुदावी आए और फरारी वर्ल्ड नहीं आए तो क्या खाक अबुदावी आए पर अबुदावी आए पर अबुदावी आए और ये था हमारा एक दिन का अबुदावी ट्रिप वापस होटेल लोटने के बाद शाम को वहीं पास में एक छोटा सा मेला लगा हुआ था तो हम दोनों कुछ खाना, कुछ म्यूजिक और थोड़ा शॉपिंग के मज़े उठाने लगे और वेदर को भी एंजॉई करने लगे थे रात के टैंग इस व्लोग को यहीं पेंड करते हैं मिलते हैं आपसे फिर एक नए व्लोग में दुबाई सीरीज में तब तक के लिए टेक केर, सीया